नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं, इस हथेली का एनालिसिस करते हैं। ये एक औरत की हाथ है, इनका उम्र है अभी बयालीस साल। ये भी बहुत कुछ जानना चाहता है इनके बच्चे के बारे में, इनकी खुद के बारे में, Health के बारे में, मनी रिलेट के के बारे में, अपने पति के बारे में, भविष्य में होने वाला और कोई विपद यानी डेंजर सिचुएशन ये सब तो नहीं है। ये चीज़ों के बारे में इनको जानना है। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, एक एक बारीक बारीक से आपको इसके बारे में जानकारी अभी देंगे। पहले आइए मुख्य रेखाओं की ओर चलते हैं। दोस्तों ये ज़िंदगी की लाइन है, मतलब जीवन रेखा, ये मस्तिष्क रेखा और ये हृदय रेखा, जो हृदय रेखा बृहस्पति की ओर दिख रहा है। दोस्तों जीवन रेखा जो है इतना लंबी तो नहीं है, लेकिन फिर भी जीवन रेखा जो है आकर के ये फेट लाइन के साथ टच हो कर के ये नीचे आया हुआ है। तकरीबन इनका उम्र जो रहेगा सेवेंटी इयर्स के आसपास आप पकड़ लीजिए। सत्तर साल तक ये जीवित बहुत बढ़िया से रह सकते हैं। इनके माइंड रेखा जो है ये भी बहुत बढ़िया है, मून पर्वत तक झुका हुआ है। देखिए दोस्तों सही है, ये सोच विचार जो भी इनके है बहुत बढ़िया है। दिमागी जो भी सोच है, ये सोच जो है इनका बहुत बढ़िया है, अच्छा है, प्रगति वाला है। साथ में देखिए दोस्तों इनका हृदय रेखा जो है बहुत बढ़िया है, ये आकर के बृहस्पति पर्वत तक पहुंचा है और बृहस्पति की ओर ही देख रहा है। देखिए दोस्तों आगे जाके ये हल्का सा, तो ये बहुत सारा काम जो है दिल से ही करता है, ज़्यादा दिमाग से नहीं सोचता है, ये दिल से ही सोचता है दोस्तों। तो दोस्तों अभी देखिए ये शुरुआती जो दौड़ है, ये दोनों, ये हो गया जीवन रेखा और ये मस्तिष्क रेखा, ये दोनों यहाँ से यहाँ तक आया हुआ तो है। ये इनका परिवार के साथ घनिष्ठता बहुत बढ़िया ही है, अच्छा है, संबंध के मामले में बहुत बढ़िया ही है। हथेली का रंग जो है गुलाबी कलर का है, बहुत हद तक तो गुलाबी रंग को शुभ माना जाता है दोस्तों। लेकिन दोस्तों इनका भी बहुत सारा बातें जो है कहने की है। इनका बचपन में बहुत सारा कुछ ऐसा ही घटना घट गया है जिससे वो आज तक उभर नहीं पा रहा है, क्योंकि दोस्तों बचपन में ही इनका माता-पिता गुजर गया। गुजर जाने के बाद ये अकेला पड़ गया था दोस्तों। उसका बाद तो ये जाति का माता पिता के देहांत के बाद ये अपने मामा की और घर चला गया। मामा की वहाँ बहुत मेहनत मशक्क़त के बाद ये बचपन से जवान हो गया। जवान से लेकर के पढ़ाई ख़त्म किया। एजुकेशन लाइफ जो भी है इनने कंप्लीट की। उसके बाद मामा की वहीं से इनका शादी भी हो गया। हालांकि मामा की वहाँ भी लड़की पैदा हुआ था जो इनके उम्र से वो छोटा था, तीन चार साल छोटा था। रिश्तों में तो खटर पटर होता ही रहता है। बहुत हद तक ये भी मामा को बहुत प्यार करता है, मामी भी इनको बहुत प्यार करता है। मामी जो है माँ की तरह इनको देखभाल किया, जो आज ऐसा अच्छा मुकाम में ये है, जो आज मम्मी और उनका मामा और साथ में यो बहन को आज तक ये बहुत भली भांति देखभाल करता है दोस्तों। इंसानियत जो है ये लड़की ने दिखाया, ये औरत ने दिखाया, इस बात के लिए इनको मैं thanks बोलता हूँ दोस्तों। साथ में ईश्वर अल्लाह को भी धन्यवाद बोलता हूँ। जिस बच्चे के सर के ऊपर माता पिता नहीं रहता है, उसका बाद वो बच्चे का भविष्य जो है अंधेरे में चला जाता है। फिर भी इनके मामा मामी ने इनको संभाला, इस लायक बनाया कि ये आज दो बच्चों की माँ भी है। साथ में इनका पति जो है बहुत अच्छा कारोबार करते हैं। ये भी कारोबार में हाथ बताता है बहुत बढ़िया करके। इनके नाम में भी गारमेंट्स है। ये औरत जो है बहुत दयालु भी है, बहुत हद तक सही है, गरीबों को बहुत अच्छा से ध्यान रखता है, दान पुण्य ये खैरियत ये करता रहता है। इस हिसाब से ये औरत जो है बहुत सही है। इनका हथेली भी बहुत हद तक सही है दोस्तों। देखिए नौ ग्रहों को अभी देखना है, बारीक बारीक से अभी हम लोग परखेंगे। पहले हाथ की ओर चलते हैं। इनका हाथ का गुलाई जो है बहुत बढ़िया है, स्क्वायर दिख रहा है, रेक्टेंगल के जैसा बहुत बढ़िया है। इनका हथेली उंगलियों से बड़ा है। जो भी ये दिल काम करता है बहुत दिल से करता है, बहुत अच्छा से करता है दोस्तों। अभी आइए नौ ग्रह की ओर चलते हैं दोस्तों। पहले चलते हैं बृहस्पति की ओर। बृहस्पति की उंगली की पौड़ ले देर देर लेते हैं। ये पहली पौड़, ये दूसरा पौड़, ये तीसरा पौड़ बहुत हद तक सही है, लेकिन उंगली जो है थोड़ा सा शनि की ओर झुका हुआ है।
लेकिन दोस्तों बृहस्पति की पर्वत जो है ये उठा हुआ है, बिल्कुल बढ़िया है। औरत जो है धर्म की प्रगति की है, धर्म को ये मानता है, रिलीजन के ऊपर इनका अच्छा नॉलेज है, ज्ञान भक्ति आदर ये सब इनके पास है। अभी आइए शनि की ओर चलते हैं दोस्तों। शनि की उंगली जो है बहुत सीधी है, अच्छा है, सुंदर है। उंगली का पहली पर, ये दूसरा पर और ये तीसरा पर बहुत हद तक सही है, बिल्कुल सीधी है। काम ये जो भी करेंगे सीधी तौर से सीधी काम ही करेंगे। ये ज़्यादा घुमा फिरा के ये बात बोलने वाला औरत नहीं है, सीधी बात ही बोलते हैं। शनि की पर्वत भी बहुत बढ़िया है, देखिए ना ज़्यादा दबा हुआ है ना ज़्यादा उठा हुआ है। इस हिसाब से तो इनका शनि भी बहुत बढ़िया है दोस्तों। अभी सूर्य की ओर चलते हैं। सूर्य का उंगली तो बहुत सीधी है, बहुत बढ़िया है दोस्तों। पहली पर बिल्कुल बढ़िया, दूसरा पर जो है बढ़िया, तीसरा पर जो है बहुत बढ़िया। साथ में दोस्तों उंगली में आप देखिए यबो का सीन जो है सभी में आग बना हुआ है दूसरी पर में। देखिए दोस्तों बृहस्पति में भी ये शनि की शनि की उंगली में भी देखिए, ये सूर्य की ओर भी देखिए और ये बुध की ओर भी देखिए, ये भी आंखों की जैसे बने हुए हैं। सभी चीज़ों को ये बहुत बढ़िया से अच्छी तरह से ये कैचिंग कर पाता है और दिल से सोचता है जो भी ये सोचते होंगे। सूर्य की पर्वत भी बिल्कुल बढ़िया ही है। देखिए एक दो रेखाएं जो है बने हुए हैं। बुध की ओर चलते हैं। बुध की जो उंगली है ये थोड़ी सूर्य की ओर झुक रहा है, यानी सूर्य और बुध की युति बन रहा है। ये इस तरफ अगर झुके रहेंगे तो इनके लिए अच्छा ही है, क्योंकि दोस्तों सूर्य और बुध की बहुत मित्रता है। ये दोनों ग्रह जो है एक साथ में कहीं भी कुंडली में भी रहता है तब बहुत बढ़िया राजयोग बनाता है। सूर्य बुध की युति तो हर हस्तरेखा में इनका विश्लेषण होता ही रहता है, तो इस हिसाब से इनका सूर्य और बुध भी बहुत हद तक सही है। साथ में दोस्तों देखिए ये उभार लिया हुआ है, जो बुध जो है इनके लिए सही है। ट्रैक शक्ति जो है बहुत हालांकि ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ये औरत जो है बचपन से ही बहुत कठिन परिस्थिति में ये पैदा हुआ है, तो इनको भी भली भांति पता है क्या करना है, किसके साथ क्या व्यवहार करना है, किसके साथ क्या बोलना है। कम्युनिकेशन जो भी है ये बहुत अच्छी तरह से निभा सकते हैं। अभी आइए मंगल की ओर चलते हैं। यह पहला मंगल जो है थोड़ा सा उठा हुआ है, लेकिन ये दूसरा मंगल जो है बिल्कुल बढ़िया है।
इसमें रेखाएं भी बने हुए हैं। साथ में देखिए जीवन रेखा के साथ एक रेखा और भी बना हुआ है, ये देखिए। जीवन रेखा के साथ अगर कोई दूसरा रेखा आए तो उसके लिए मैं पहले वीडियो में भी बता चुका हूँ, बहुत शुभ होता है। ज़िंदगी में कब आंधी आए, बारिश आए, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई ना कोई इनको सहारा देने के लिए प्रस्तुत रहते हैं ज़िंदगी में। क्योंकि मंगल भी बहुत बलवान होता है। मंगल की पावर तो आप जानते हैं, शरीर में जो ब्लड होता है, शरीर का कारक होता है, वो बॉडी होता है। मतलब मंगल बहुत हद तक सही है इनके प्लाम में, मतलब हस्त रेखा में, हथेली में। अभी दोस्तों आइए शुक्र की ओर चलते हैं। शुक्र जो है बहुत हद तक तो सही है, ना ज़्यादा उठा हुआ है ना ज़्यादा दबा हुआ है। जब से जातक ने होश संभाला है तब से छोटा मोटा तो टेंशन आज तक है इनके पास। अभी हालांकि इनका शादी हो गया, शादी के बाद भी छोटा मोटा जो टेंशन है, ये आड़ी रखा है, आप देख पा रही हैं, छोटा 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 आड़ी रखा है। एक प्रॉब्लम ख़त्म होने के बाद दूसरा आरंभ हो जाता है, वो ख़त्म भी चल रहा होता है तो वो ख़त्म भी ख़त्म होने के बाद और एक तो प्रॉब्लम फिर से इनके पास आ जाता है। इस तरह से कई बार ज़िंदगी में इनके पास बयालीस वर्ष तक होता ही रहता है, लेकिन फिर भी वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इनके पास होता है, लेकिन प्रॉब्लम आता ज़रूर है। मुसीबत का सामना ये ज़रूर कर सकते हैं और सफल भी हो गया है ये। चंद्र पर्वत की ओर चलते हैं दोस्तों। चंद्र पर्वत बिल्कुल बढ़िया है। ये अगर औरत की हथेली है तो ये मर्द को दस, मर्द को दर्शाता है। अगर ये मर्द का स्थान होएगा तो औरत को दर्शाता है। इनका मन जो है पढ़ाई लिखा में बिल्कुल बढ़िया है। अभी दो बच्चे की माँ है ये, दोनों बच्चे को शिक्षा जो है ये खुद ट्यूशन जैसा पढ़ाता है। नॉलेज इनका बहुत बढ़िया है, अच्छा है। साथ में देखिए ये एम का सिंबल भी बना हुआ है दोस्तों, ये देखिए आप देख पा रही है। ये बहुत हद तक कहीं पर भी आप यूट्यूब खोल के देख लीजिए, आपको पता चलना चल, चलेगा कि एम का सिंबल होने से इनकी क्या-क्या फ़ायदे हैं। कहीं और से आपको नुकसान दिखाई नहीं देगा, हर जगह में आपको दिखाई देगा लाभ लाभ लाभ। बहुत हद तक ये सही है।
अभी दोस्तों फेट लाइन के ऊपर चलते हैं। देखिए ये फेट लाइन यहाँ से आकर के यहाँ होकर के यहाँ आया हुआ है और जा कर के शनि पर्वत की ओर पहुँच गया है। तो फेट लाइन तो इनका अच्छा है, लेकिन बीच बीच में कहीं कहीं जगह में इनका मुसीबत का सामना करना पड़ गया। ये अंतिम भाग में भी एक मच्छी की जैसे ही साइन बना हुआ है। बहुत हद तक तो ये भी सही है दोस्तों। अभी प्रॉब्लम के बारे में हम नहीं बोला है, प्रॉब्लम तो इनके पास अनेक थे। देखिए ये फेट लाइन तो ऐसा जा रहा है, यहाँ से भी कटा है, यहाँ से भी कटा हुआ है, यहाँ से भी कटा हुआ है। तो दोस्तों हमने आपको भी बताया कि इनका बचपन से बहुत तंगी चल रहा था ज़िंदगी। मानो कि अगर इनका मामा नहीं होता तो आज ये जीवित भी नहीं रहते दोस्तों। प्रॉब्लम तो ऐसा था कि बयां करने में भी अच्छा नहीं लगता है दोस्तों। फिर भी ये किस्मत की रेखा है, भाग्य रेखा बोलते हैं। भाग्य रेखा जब बन जाता है तो कहीं ना कहीं से तो इनको प्रगति की ओर खींच ही लाता है। चाहे ये कीचड़ में अगर पड़ा भी रहता तब भी कोई ना कोई इनको ज़रूर हेल्प कर ही कर ही देता। दोस्तों देखिए अंगूठा की ओर चलेंगे, पहली पर बढ़िया है, दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा भी बना हुआ है। देखिए जो आड़ी रेखाएं हैं थोड़ा मुश्किल बढ़ा देता है इनको, लेकिन इनका सिक्स सेंस जो है बहुत बढ़िया है। ये देखिए दोस्तों ये वो बना हुआ है। तो कोई अगर ये काम करे कम से कम अस्सी परसेंट तक, यानी एट्टी परसेंट इनको सक्सेसफुल यानी कामयाबी ज़रूर मिलती है। इनका शुक्र जो है बहुत अच्छा पोजीशन में नहीं है, हालांकि बारीक बारीक से बहुत सारा रेखाएं ये आड़ी रेखाएं जो है इनको मुश्किल बढ़ा देता है। बहुत हद तक ये इनका खराब है दोस्तों। ये राहु की ओर देखिए, राहु भी इनका बहुत खराब ही है। देखिए ये भाग्य रेखा को काटते हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन इनका केतु की जो स्थान है ये बिल्कुल बढ़िया है। ये देखिए ये एक समय ऐसा आएगा ये विदेश भी जा सकता है घूमने फिरने के लिए। अपनी देश में अलग-अलग स्टेज स्टेट में ये घूम चुके हैं, अपने राज्य में घूम चुका है। इनका ग्रह जो है राहु बहुत हद तक खराब भी है, शुक्र जो है ये भी थोड़ा ख़राब है। लेकिन दोस्तों ये ऊपर के ये चारों ग्रह जो है ये बिल्कुल हद बढ़िया है, अच्छा है। बच्चे का सुख भी इनको मिलेगा, बुढ़ापे में वो ज़रूर सहारा देगा जब तक ये जीवित रहेंगे।
अपना रिलेटेड में भाई बहन यानी मामा मामी ये सबको ये देखभाल करता है। जिस समय इनको उनका काम आया था तो आज ये भी उनका काम आ रहा है। बहुत हद तक ये सही है। दोनों बहनें मेरे पास आया था। एक और वीडियो में इनका दूसरा बहन का भी हाथ का एनालिसिस हम ज़रूर करवा देंगे, आप देख पाएंगे। ओवरऑल इनका हथेली जो है बहुत हद तक सही है, अच्छा है दोस्तों। इनका स्वभाव जो है नमकीन की तरह है, लेकिन ये प्रगति का रेखा है, ऐसा नहीं है कि शुक्र बिल्कुल ही ख़राब है। ये जिस जिस ग्रह को देखेगा उस उस दिशा में इनके लिए लाभ ही देंगे। मणिबंध की ओर चलते हैं तो मणिबंध में एक बहुत बढ़िया सा ब्रेसलेट बना हुआ है दोस्तों, बारीक से बहुत अच्छा भी लगता है। देखिए ऐसे ऐसे करके एक ही ब्रेसलेट है, ज़्यादा नहीं है। ये जिस टाइम हमारे पास आया था तो इनने बोला था कि मेरा लाइफ लाइन जो है छोटा है तो मैं ज़्यादा टाइम जीवित नहीं रहूँगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इनके पास सहायक रेखा या मंगल रेखा यहाँ से यहाँ आया हुआ है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं। एक में अगर प्रॉब्लम आएगा तो दूसरा कैचिंग कर लेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओवरऑल इनका हथेली का एनालिसिस हो गया है, बहुत हद तक सही है। थोड़ा सा जो शुक्र के लिए और राहु के लिए खराब परिस्थिति चल रहा है तो इसके लिए मैंने इनको रेमेडी ऑलरेडी दे दिया है। अगर ये कर लेते हैं तो इनके लिए सही रहेगा। दोस्तों अगर आप वीडियो को देख रही हैं कम से कम सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, साथ में दोस्तों शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर लिख दीजिए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपके मन में कोई इच्छा है, ईश्वर अल्लाह ज़रूर कबूल करेगा। ईश्वर अल्लाह जो भी है आपका मन्नतें पूरा करेगा। तो आप विदा लेते हैं। नमस्कार, जय हिंद।